लाहौर का नाम था सांडस। क्या नाम था? सांड। सांडस ने इतना लाठी मारा लाला लाजपत राय कि उनकी बीमार पड़ने से मृत्यु हो गई। और भगत सिंह ने कहा कि सांडस तोरा हम बर्बाद कर देंगे यहाँ पर, ना छोड़बो तोरा हम। तो सांडस जा रहा था मोटरसाइकिल से। <laughs> सांडस किससे जा रहा था? मोटरसाइकिल। तो राजगुरु बटुकेश्वर दास ये लोग रेकी किया लो। अब मोटरसाइकिल से जा रहा था ना, तो कोनो जाके सांडस को क्या किया, गोली मार दिया। चौराहा पे जैसे मुड़ा ना, रोका, ए चचा, धा धा दू मारा, ओ माय गॉड, मर गया। सीबीएसई वाला था, बाप बाप नहीं चिल्लाता है सब। <laughs> इंडियन को मारे इतना, अरे बाप रे मार दे लो, ओ माय गॉड चिल्ला के मर गया। जीसस आई एम कमिंग, <laughs> तो कमिंग जो यहाँ तो टिकट हो गया। अब पकड़ीबे नहीं किया, कौन मारा भाग गया, पकड़ीबे नहीं किया, समझ में आ गया। तो सैंडर्स की हत्या किसने किया पता ही नहीं चला। लेकिन लाहौर में एक असेंबली बैठक चल रही थी, अंग्रेजों की पूरी मीटिंग थी बैठक, और उस बैठक में अंग्रेज अपनी बात सुनते थे सब। तो भगत सिंह बटुकेश्वर दास आए बम लेके झोला में, एक झोला बम। बटुकेश्वर दास को भगत सिंह झोला दिए कि झोला पकड़, झोला पकड़, तो वो झोला पकड़े थे, साथे साथे ऐसे झोला पकड़ के चल रहे थे। अब भगत सिंह कह रहे बम ले ले ले, ससुरा मीटिंग करतो, धाए दे मारे एकदम मीटिंग में तो हल्का हो गया, यहाँ पर टेबल कुर्सी उधिया गया, वहां पर धुआं धुआं हो गया। कौन मारा, कौन मारा, किधर है, किधर है, पुलिस आई तो ले तो ए बटुकेश्वर दास ले, बटुआ खोल तो। बटुकेश्वर दास को क्या थमा दिए, बटुआ। बटुआ मतलब थैली, थैली कौन पकड़ा, बटुआ कौन पकड़ा था, बटुकेश्वर। चला कौन रहते, भगत। निकाल निकाल धाए धाए मारे, पूरा अफरा तफरी हो गया। अंग्रेज भाग गया सब कमरा में, तो खोलवा रहे थे भगत से, अरे नहीं मारेंगे, खोलना इधर, ना खोलबो, ले बटुकेश्वर को बम लिया तो मार गेट टूटेगा, धाए दे मारा गेट टूट गया। कहा कि तुम मेरा बात क्यों नहीं सुन रहा था, हम चिल्ला चिल्ला के बोल रहे थे कि हम भारतीयों की बात सुनो, तो तुम सुन ही नहीं रहा था, हम तुमको मारने थोड़े आए हैं, नहीं सुन रहा था। तो भगवान भी हम लोग का बात नहीं सुनता है तो जाके आदमी घंटी बजाता है, तुम लोग नहीं सुना, बम बजा दिए हम, <laughs> नहीं सुनेगा हमारा बात। जज के पास गया भगत सिंह ने, तो जज पूछे काहे बम चलाया, तो कहा सुनता ही नहीं है सब बम, अंग्रेज बाहरे हो चुके हैं, उनके कान तक आवाज पहुंचाने का यही रास्ता है और आगे भी यही होते रहेगा। तो अंग्रेजों ने कहा कि जानते हैं साहब, ये बहुत खचरा आदमी है, बहुत ढीठ है, मार देता है किसी को भी। सांडसवा को जिसने मारा शायद यही मारा होगा, सांडस को मार के कौन भाग गया पता ही नहीं चला, यही मारा होगा, देख रहे हैं कितना ढीठ है। और बटुकेश्वर दास को बटुआ पकड़ ले था, समझा गया। इनके साथ एक और था जतीन दास, यो रेकी किया था। ये तीनों है सब बहुत खतरनाक। यहाँ बम मारा सब तो भाग भरोसे कोई नहीं ना, किसी के मुड़ी पे नहीं गिरा, तो उधिया गया रहता वो, कैसे बेचारी केनेडी उड़ गई। <laughs> किंग्सफोर्ड जो था जज, अब बताइए महिला को बताइए बम से मार दिया, महिला तो भाई <laughs> अब तो मारना था किसको, किंग्सफोर्ड को, अब बेचारे को मेहरारू उड़ा दिया, पत्नी उसकी क्या हो गई, उड़ गई। तो इसने जो।
जज ने कहा कि ठीक कर रहे हो, ये जो भगत सिंह है ना ठीक आदमी नहीं है, फांसी दे दो इसको। तो भगत सिंह राजगुरु, अब बटुकेश्वर दास को कर बटुआ घूम तो <laughs> बटुआ लेके एक और फांसी दो। तो बताइए भगत सिंह को किस चीज का गलत आरोप लगाया गया? सांडस की हत्या का। हालांकि सांडस की हत्या ज्यादातर चांसेज है कि इन्हीं लोगों ने मारा था, लेकिन कोई सबूत नहीं था। तो सबूत के अभाव में तो जज भी अपराधी हो सकता है, नहीं समझे? तो सबूत नहीं था लेकिन जबरदस्ती थोप दिया गया किसके ऊपर? भगत सिंह। अब भगत सिंह को फांसी की सजा सुना दी गई 14 फरवरी। कब सुनाई गई? 14 फरवरी 1931। तो 14 फरवरी वैलेंटाइन डे के दिन वहां पर अब फांसी की सजा सुना दी गई। और उसी 1931 में महात्मा गांधी सविनय अवज्ञा आंदोलन चला रहे थे। पूरा भारत के लोग किसके साथ थे? महात्मा गांधी के। और इंग्लैंड का प्रधानमंत्री उस समय रैमजे मैकडोनल्ड था। क्या नाम था? रैमजे मैकडोनल्ड चाहता था कि भारतीयों को बुलाया जाए, जिस तरह से मुसलमानों के लिए अलग क्षेत्र दिया गया, मुसलमानों उस तरह से वो दलितों को भी अलग करना चाहता था। तो भारतीयों को बुलाया तो महात्मा गांधी कहे कोई मत जाना, तो कांग्रेस का कोई भी आदमी नहीं गया। और वहां रैमजे मैकडोनल्ड इंग्लैंड में सबके लिए गोल मेज बनवाया था, बड़ा का टेबल, कि सब लोग यहीं बैठेंगे और आराम से गोल मेज सम्मेलन किया जाएगा। गोल मेज सम्मेलन में कोई गईबे नहीं किया। अब बेचारा सब बेइज्जती किसकी हो गई? रैमजे मैकडोनल्ड को। विपक्ष वाला गरियाने लगा, जैसे कैसे मोदी जी को विपक्ष वाला कहता था, और खिलाओ ट्रंप को बर्गर, गए तो ट्रंप में मोदी गए थे तब मोदी जी जो बाइडन वहां पूछबो नहीं किया, बाहर छोड़ने भी नहीं आया। तो ये जाके कह रहे थे अब की बार ट्रंप सरकार, इनकी भी गलती थी। आपको दूसरे देश में जाके चुनाव प्रचार की क्या जरूरत है? आप कौन चीज हिंदुस्तान में बोल दिए अब की बार मोदी सरकार, तो हुआ वैसे नहीं बैठल है सब, समझ में? वहां थोड़ी सुनेगा आपका। तो वहां पर जब मोदी जी जो गए थे, तो अब बताइए मोदी जी का उचित सम्मान उतना अमेरिका में हुआ नहीं। अंजना ओम कश्यप भी गई थी। हाँ। <laughs> ढोलक वाले से पूछी आप में क्या उम्मीद है मोदी जी को, तो कहा हम पैसा भाड़ा पे अइलो, हमरा कोनो मतलब नहीं, बुलाए गए हम। तो विपक्ष मोदी जी को घेर लिया कि नहीं घेर लिया? तो उस समय 1931 में रैमजे मैकडोनल्ड क्या थे? प्रधानमंत्री। और क्लीमेंट एटली जो थे वो विपक्ष के नेता थे। नाम क्या था? क्लीमेंट एटली। तो क्लीमेंट एटली का दिए देखो रैमजे मैकडोनल्ड, जो देश गुलाम है उनको ये बुलाए तो वहां के लोग यहाँ नहीं आए। कोने काम का ही प्रधानमंत्री? रैमजे मैकडोनल्ड एकदम गुस्सिया गया, फोन किया भारत में, का कौन चमचा गया है भारत में हम लोग का? तो उस समय चमचा था इरविन। क्या नाम था? इरविन। चमचुआ का नाम इरविन। इरविन का फोन लगाओ, इरविन को फोन लगा, रे इरविन वा गधिया काहे नहीं आया? कहा कि महाराज वो आंदोलन करके बैठल है, सभी ने आवाज्ञा आंदोलन नहीं आता है वहां। कहा कि सुन चोटा, गांधी को कैसे भी लेके आओ यहाँ पर, बेइज्जती हो रहा है हमरा, आ, ना तो तोरा हम नौकरी खा जाएंगे, सस्पेंड कर देंगे। इरविन पगला गया, गांधी जी को दिल्ली बुलाया, महाराज आप जोन बात कहिएगा तो हम मान लेंगे। तो 5 मार्च 1931 को, 5 मार्च 1931 को गांधी और इरविन में क्या हो रहा था? समझौता। उससे जस्ट पहले 14 फरवरी 1931 को किसे फांसी सुनाई जा चुकी थी, लेकिन अभी तक फांसी लगी नहीं थी। एक महीना बाद, यानी लगभग एक महीना हो ही जाएगा, 20 दिन बाद कौन क्या हुआ यहाँ पर? 20 दिन बाद गांधी और इरविन में समझौता हुआ। सारे लोग गांधी जी पे दबाव बनाए कि भगत सिंह के फांसी रद्द कराइए, तब भी जाइएगा आप कहां पर? गोलमेज सम्मेलन, अदरवाइज में मत जाइएगा। गांधी जी ने कहा एक नंबर हम। गांधी जी ने कह दिया कि अगर जब तक आप कैदियों को रिहा नहीं करते हैं, उनकी सजा माफ नहीं करते हैं, तब तक हम सविनय अवज्ञा आंदोलन खत्म नहीं करेंगे और हम आपके प्रधानमंत्री से मिलने इंग्लैंड में नहीं जाएंगे, चाहे वो गोल मेज बनाए, चाहे चौकोर मेज बनाए, चाहे दीवान पलंग बिछाए, हम वहां नहीं जाने वाले हैं। समझ में आ गया? अब बात समझिए, इरविनवा को कौन गरियाया था? मैकडोनल्ड। कहा कि यहाँ हम दीवान पलंग बिछे लोगों के खातिर, नहीं आया हुआ यहाँ पे, हमरा बेइज्जती हो रहा है, यहाँ पे भेजो उसको। इरविन को भाई नौकरी का सवाल था, क्या कर, क्या सवाल था? नौकरी का। अब क्या होगा भाई, नौकरी तो इन लोग को दिक्कत हो गया, तो गांधी जी से बात मान लिया कि ठीक है हम रिहा करेंगे, लेकिन इरविनवा यहाँ खेल खेल गया। इरविनवा को किसी ने महाभारत पढ़ा दिया था और उसने महाभारत का वही चाल चल दिया जो कृष्ण भगवान द्रोणाचार्य के लिए चले थे। द्रोणाचार्य जब तक महाभारत के युद्ध में थे अर्जुन जीत नहीं सकते थे, क्योंकि गुरु गुरु था भाई, द्रोणाचार्य बहुत अजब टाइप के गुरु थे, एकलव्य का अंगूठा कटवा लिए, बताइए ऐसा गुरु होता है? समझ में गया कि नहीं आ गया? पक्षपात बहुत किए थे। अर्जुन जीते नहीं थे, जिताए गए थे, याद रखियो भाई। और कर्ण हारा नहीं, हराया गया था वहां पर। और अर्जुन को कृष्ण भगवान का साथ मिल गया तब ना फूंक रहे थे, तनी हट के दूसरा रथ पे बैठे ना, <laughs> कृष्ण भगवान के रथवा पे से हट के बैठे, सब उनका समझ में आ जाएगा धनुर्विद्या। तो उसने बहुत बेहतरीन ढंग से उसे किसी ने महाभारत पढ़ा दिया था। जब तक युद्ध में द्रोणाचार्य थे तब तक अर्जुन जीत नहीं सकते थे, ये भगवान, ये बात कृष्ण भगवान अच्छे से जानते थे। और अर्जुन द्रोणाचार्य के ऊपर तीर नहीं मार सकता था, समझ में आ गया? गुरु पे थे, पहले के समय में गुरु का सम्मान था, अभी तो मार देगा सब हमारे क्लास वाला। <laughs> लड़कियां सबको देंगे तो मैं मार दी सब, खाली लड़कियां ना खबर मार दिया। <laughs> <laughs> इसलिए देखते हो लड़का सब यहाँ तक बैठ जाता है, लड़की सब वहाँ तक बैठती है यहाँ तक नहीं, <laughs> उतना दूर बैठाना पड़ता है ताकि लाठी उठी लेके आए सब तो यहाँ तक नहीं पहुँचे। <laughs> तो अर्जुन तीर मार नहीं सकते थे और द्रोणाचार्य रहते तो युद्ध हो नहीं सक, जीत नहीं सकते थे। कृष्ण भगवान माथा पीट लिए, कहीं ये तीर चलाएगा नहीं और द्रोणाचार्य रहेंगे तो बकलोलवा जीतेगा नहीं, हमरा एक जिताना है। अब वो दिमाग चले कि झूठ बोलते हैं। एक व्यक्ति था जो झूठ नहीं बोल सकता था, क्या नाम था? युधिष्ठिर। क्या नाम था? युधिष्ठिर। और द्रोणाचार्य को पता था कि ये झूठ ना बोलता है, अर्जुन पे भरोसा ना था, और कृष्ण भगवान पे तो तनिको नहीं। <laughs> कहा कि भाई ये आदमी कुछ करा देगा, इनसे नहीं। किस पे भरोसा था उनको? युधिष्ठिर। उनसे कृष्ण भगवान कहे कि जाके बोल दे उनका बेटा अश्वत्थामा मारा गया। है कहाँ, हम झूठ नहीं बोल सकते। कहे कि तुम बस इतना बोलना ना कि अश्वत्थामा मारा गया, आपका बेटा नहीं, वो हाथी का एगो नाम था अश्वत्थामा, वो मारा गया। तो हाथी मार दिए, हथिया का नाम क्या था? अश्वत्थामा। और युधिष्ठिर से कहे कि तुमको झूठ थोड़े बोलना, तुमको बस जाके बोलना अश्वत्थामा मारा गया और आपका आप टेंशन नहीं लीजिए, आपका बेटा नहीं है, हथिया मराया है। तो कहें कि ठीक है इतना तो बोलिए देंगे, इसमें गलत क्या है। तो जाके जैसे बोले कि गुरुजी बहुत दुखद समाचार है, अश्वत्थामा मारा गया। और उसके बाद जब बोलने वाला था कि आपका बेटा नहीं, तो कृष्ण भगवान हाई हाई पावर का शंख बजा दिए, एकदम डीजे वाला, धमाक दो, वो सुनाई भी नहीं किया। हाँ, और द्रोणाचार्य जो थे वो तो पहली बेटा का मृत्यु का खबर सुने और उसमें से बुढ़ौती, उनका दिमागे काम करना छोड़ दिया। और ये बोल रहा है कि आपका बेटा नहीं मारा, आज हथिया मारल है। और कृष्ण भगवान खींच के भगाओ करा, भगाओ युधिष्ठिर को, तो जरा सफाई देता है यहाँ, हरिश्चंद्र बनता है ना, भगाओ कर। संग बजीलो इतना पावर वाला, सब गेम खराब कर देगा। <laughs> संग बजा दिए कौन? कृष्ण भगवान। आई द्रोणाचार्य हथियार डाल दिए, कहा हम युद्ध नहीं लड़ेंगे, चल दिए युद्ध पे से। और जब चल दिए तो उधर बैठा कौन? अर्जुन, युद्ध चालू। और अगर कृष्ण भगवान नहीं, अगर द्रोणाचार्य नहीं गए रहते, युद्ध दूसरे मोड़ ले लेता। यही पतवा पता किसको चल गया था? इरविनवा को। उसने कह दिया ठीक है, आज ताली बजा दियो जैसे हम बोलेंगे तुम। यो आधा बात बोल के कृष्ण भगवान कौन सी कराए थे? शंख, इस ससुरा ताली बजवा दिया। कहा कि ठीक है, मैं भारत के सारे कैदियों को रिहा करता हूं। अंग्रेजवा उधर very good clap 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 ताली बजा दिया सब, उसमें धीरे से बोल दिया आपराधिक कैदियों को छोड़कर। अरे भैया भगत सिंह राजनीतिक कैदी नहीं थे, वो आपराधिक कैदी में गए थे। उनको हत्या का आरोप, बम फेंकने का आरोप लगाया था। इरिनवा गेम खेल दिया। उसने कहा कि मैं सारे कैदियों को छोड़ता हूं, और धीरे से बोल दिया कौन सा? आपराधिक कैदियों को छोड़कर। इधर ताली बजा दिया सब, इन लोग को बस इतने सुनाई दिया क्या जी, हम सारे कैदियों को छोड़ते, लेकिन लिखित में तो दिया था ना। गांधी जी ओवर कॉन्फिडेंस, हमारा बात कौन नहीं मानता है, चाहे दांडी मार्च देख लीजिए, कुछ भी देखिए, हमारा बात तो होता ही है। साइन कर दिए, ठीक है, हम सविनय अवज्ञा आंदोलन को स्थगित करते हैं। और उसके बाद कहाँ जाते हैं? इंग्लैंड में, सच golmelsammelan में दीवान पलंग पे बैठेंगे वहाँ जाके। और इधर भगत सिंह जब साइन हो गया तो इनके हाथ से मामला चला गया महात्मा गांधी से। अब जब भगत सिंह को फांसी दिया जाने लगा तब अंग्रेज लोग कहे कि भैया फांसी का है, तो सजा कब सुनाई गई थी? 14 फरवरी। और फांसी कब दिया गया? 23 मार्च, 23 मार्च 1931। तो 23 मार्च को क्या कर दिया गया? इन्हें फांसी दिया गया। महात्मा गांधी ने कहा अरे तुम फांसी का दे रहा है इनको? कहा कि हम देख लीजिए एग्रीमेंट पढ़िए। क्या कहा तुम ही तो बोला था, क्या बाहर में क्या कौन सी बोले थे आप, पहले क्या पढ़िए, एग्रीमेंट पढ़िए। तो जब एग्रीमेंट पढ़ा गया तो उसमें लिखा था कि केवल किसे छोड़ा जाता है? राजनीतिक कैदियों। किसे? राजनीतिक कैदियों को। अब यहाँ गांधी जी का हाथ कट गया और भगत सिंह फांसी दे दिया गया। बट जतीन दास जो थे उन भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु, ये लोग जो थे, इन लोगों को क्या किया गया? राजद्रोह के आरोप में लगाकर फांसी दे दिया गया। जतीन दास जो थे भूख हड़ताल पर बैठे थे जेल में ही, अंग्रेज खाना तक नहीं दिए, उनकी क्या हो गई? मृत्यु हो गई। अब दुनिया जो थी, भारत के लोग गरियाना चालू किए किसको? कोने काम के वकील रहे तुम कि ऐसा गलती किया। ये गलती महात्मा गांधी से हुई थी। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? और ये गलती नहीं, ब्लंडर था, क्योंकि ये गलती हम और आप करते तो समझ में आता। वो एकरे चीज का पढ़ाई करके आए थे, बैरिस्टर थे, वकील लंदन से। अब वकील अगर ऐसा गलती करे तो कोने काम का वकील भाई? ये गलत बात है, यहाँ पर उनको नहीं जाना चाहिए था। लेकिन केवल और केवल इस पर आरोप महात्मा गांधी को लगा देना भी उचित नहीं है, क्योंकि उस समय कांग्रेस के अध्यक्ष जो थे सरदार वल्लभ भाई पटेल थे 1931 में। अब मूल अधिकार की मांग कर रहे थे, पूरा कांग्रेस से दबाव बना देते सरदार वल्लभ भाई पटेल। मतलब अगर कुछ अच्छा होगा तो देश आजाद हुआ, खराब हुआ तो गांधी। सरदार वल्लभ भाई पटेल भी तो योग्य व्यक्ति थे और उस समय कांग्रेस के अध्यक्ष वही थे 1931 में। जवाहरलाल नेहरू भी उन्नीस सौ उनतीस में अध्यक्षता किए थे, मोतीलाल नेहरू भी थे। हऊ हऊ था, क्या नाम था ओकरा? जिनवा, हाँ जिन्ना था, ओकरा भी बोलना चाहिए, उस समय अलग नहीं ना हुआ था यहाँ पे वो था। तो भाई आप केवल एक के वकील को आरोप लगाएंगे। हाँ ये बात जरूर था कि उस समय गेंद महात्मा गांधी के पल्ले में थी, तो बाकी के वकील भी तो राय देना चाहिए ना, बाकी के लोग काहे सुतल थे? तो देखिए, जब टीम जीतती है तो कैप्टन का नाम होता है, हारती है तो कैप्टने गाली सुनते हैं। तो ये महात्मा गांधी की आत्मा को भी स्वीकार करना चाहिए कि आपसे ये गलती नहीं, ब्लंडर हुआ था, और यही वजह है कि आपको लोग बोलेंगे। तो भगत सिंह को वो नहीं बचा पाए और भगत सिंह इंकलाब जिंदाबाद कहते हुए फांसी पर चढ़ गए। समझ में आ गया कि नहीं? उस समय सारे नेता वकील थे। अभी के उस समय का सबसे बड़ा प्रोफेशन क्या होता था? वकालत का। अभी के वक्त में डॉक्टर, इंजीनियर, एमबीए दुनिया भर का कीजिए, कुछ नहीं हो तो जनरल कंपटीशन एक ऐसा गढ़ा है जिसमें कोई भी दह के चलाता है। समझ में गया? 24 साल की उम्र में भगत सिंह शहीद हो गए। भगत सिंह बहुत कम उम्र में क्या हो गए शहीद। उनके पिताजी माताजी जबरदस्ती उनसे रिश्ता करने वाले थे, शादी ब्याह कर ले बाबू। तो कहते कि कौन सी शादी ब्याह करेंगे हम, एकरो लाइफ क्या होगा, खराब हो जाएगा। और भगत सिंह बहुत कम उम्र में शहीद हो गए वहां पर। लेकिन दुख की बात जानते हैं क्या है, भारत सरकार का ऑफिशियल मंत्रालय उन्हें शहीद नहीं मानता।
लड़का को समझ में नहीं आएगा तो कोशिश करेगा समझने का, और तुरंत से चक्कर आ रहा है, जाना चाहिए हमको, चल दिए। <laughs> आगे बढ़ते हैं। देखो लाइव वाले तुम भी लोग ठीक हो, यहाँ सबनी का कोनो ना कोनो बिगड़ले रहती है सब, हर बैच में कोनो, अरे नहीं समझ में आ रहा कोशिश करो, उसके लिए चक्कर जिम्मेदार थोड़ी है। देखिए भगत सिंह को जो सम्मान भारत में मिलना चाहिए हकीकत में वो उन्हें नहीं मिलता है। इस मामले में भगत सिंह में भी है। लाहौर में आज भी भगत सिंह की प्रतिमा है, उनकी मतलब स्टैच्यू है, उनके नाम पे चौराहे हैं बहुत जगह, और आज भी भगत सिंह का घर वैसे ही टूटा फूटा है। ये इस देश के लिए बहुत गलत बात है। उनका अगर हम अपने स्वतंत्रता सेनानियों का इज्जत नहीं कर सकते तो फिर क्या इज्जत करेंगे हम? बताइए, एक से एक नेताओं का बंगला दिल्ली में है, भगत सिंह के परिवार का नहीं हो सकता है। उन्होंने शादी ब्याह नहीं किया था, सब कुछ इस देश के लिए कर सकते, देश एगो बंगला नहीं दे सकता है, क्या करेगा भाई यहाँ पर? तो ये गलत होता है। यहाँ पे उनको शहीद, शहीद आजम कहा जाता है, और आरटीआई से निकालिएगा तो रिपोर्ट आता है गृह मंत्रालय का कि हमारे पास ऐसी कोई दस्तावेज नहीं है जिससे यह साबित हो सके कि भगत सिंह शहीद थे। तो सोचा तुम शहीद आजम को शहीद नहीं कहोगे तो किसको बोलोगे? भग नाथूराम गोडसे को। किसे? नाथूराम गोडसे को। अरे गांधी नहीं रहते तो गोडसे को पढ़ना ही नहीं था। यह सबसे बड़ा उनकी योग्यता है। समझ में आएगा कि नहीं आएगा? बताइए, भगत सिंह को लोग नहीं माने, ये गलत बात है। आप गांधी जी की, हाँ देखो एक और चीज है, गांधी जी ना गरम दल वाले को मतलब सपोर्ट भी नहीं करते थे, ये हकीकत है। गरम दल वालों को सपोर्ट नहीं करते, तो कहते कि आज उनका भी कहना शुरुआत में सही था लेकिन बाद में नहीं, क्योंकि शुरुआत में हमारे पास हथियार, टेक्नोलॉजी, पैसा नहीं था, अतः गरम दल के द्वारा हम आंदोलन को बहुत लंबा नहीं खींच सकते थे। तो ये दूरदर्शी सोच थे। लेकिन 1930 के बाद जब द्वितीय विश्व युद्ध का माहौल बनने लगा तो देशों में गुटबाजी होने लगी। जापान, जर्मनी हमें क्या देने लगे? हथियार देने लगे। तो उस समय परफेक्ट माहौल बन चुका था हम लोग का, किसके लिए? गरम दल के लिए। तो सुभाष चंद्र बोस ने उस समय तो सेना भी बना दी थी, आजाद हिंद फौज। किसी को कोई दिक्कत नहीं। शहीद आजम किसे कहा जाता है? बोलो बाबू। हाँ, शहीद मन में नहीं करता उनको। लॉजिक ये कहा कि वो बम फोड़े अंग्रेज उनको फांसी दे दिए, इस तरह से जितने लोगों को अंग्रेज फांसी दिया हम शहीद थोड़े ना घोषित कर सकते हैं सबको। अजी छोड़ो भाई, देखो सबका आप लोग में से पढ़ लिख के बैठ जाइए, वहां सरकार में आप पढ़े लिखे लोग जाइए, सबसे पहले भगत सिंह को क्या दीजिए, एक उचित सम्मान।